Hello friend, welcome to study voice channel. आज मैं जीके टेन टेस्ट के अंतर्गत एक नया पार्ट लेके आई हूँ। इसी तरह मैं रोज़ एक टेस्ट लेके आती हूँ, तो इस आप वीडियो को देखा करिए, टेस्ट दिया करिए। तो चलिए आज का ये टेस्ट शुरू करते हैं। इसके पहले का पार्ट इस चैनल पे पड़ा हुआ है, तो आप वहाँ से जाके और भी टेस्ट दे सकते हैं। तो चलिए आज का शुरू करते हैं ये टेस्ट। पहला प्रश्न है कि आदि ग्रंथ किसने संकलित किया? गुरु गोविंद सिंह, गुरु रामदास, गुरु अर्जुन, गुरु नानक। तो इसका आंसर है गुरु अर्जुन। तो फ्रेंड यहाँ कुछ चीज़ें और भी जान लीजिए। तो गुरु अर्जुन के बारे में पहले बता देते हैं, क्योंकि ये आंसर सही है। तो गुरु अर्जुन सिख धर्म के पांचवें गुरु थे और उन्होंने अमृतसर में स्वर्ण मंदिर का निर्माण कराया था। और सिख धर्म की बात हो रही है तो सिख धर्म की स्थापना गुरु नानक ने की थी, ये प्रथम गुरु थे। और आखिरी गुरु जो अंतिम थे, दसवें गुरु गुरु गोविंद सिंह थे और इन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की थी। और गुरु रामदास इन्होंने अमृतसर बसाया था। तो नेक्स्ट बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है, गौतम बुद्ध के गुरु कौन थे? कपिल, पाणिनि, पतंजलि, अलार कलाम। तो इसका आंसर है डी अलार कलाम। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा किसके अनुसार गठित की गई? कैबिनेट मिशन योजना, माउंटबेटन योजना, क्रिप्स प्रस्ताव, साइमन आयोग। तो इसका आंसर है कैबिनेट मिशन योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की संसदीय प्रणाली किस देश के संविधान से प्रस्तावित है, प्रभावित है? America, England, Ireland, Germany. तो इसका आंसर होगा बी, इंग्लैंड के संविधान से प्रभावित है भारत की संसदीय प्रणाली। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है कि एंडीज पर्वतमाला की सर्वोच्च चोटी कौन है? Mount Elbrus, Mount McKinley, Aconcagua, Huayla. तो इसका आंसर सी एकाकागुआ, एकांकागुआ। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे एनु जनजाति होगा, यहाँ पे जैसे अनु लिखा गया तो ये ए होगा। एनु जनजाति कहाँ पाई जाती है? Philippines, Finland, Iran, Japan.
तो एनु जनजाति जापान में पाई जाती है। डी आंसर सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि साबुन को जल में घुलने पर पृष्ठ तनाव पर क्या प्रभाव पड़ता है? पहले घटता है, फिर बढ़ता है, बढ़ जाता है, घट जाता है, अपरिवर्तित रहता है। तो इसका आंसर सी घट जाता है। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट है, काजीरंगा किसके लिए जाना जाता है? पक्षी के लिए, बाघ के लिए, शेर के लिए, गैंडा के लिए। तो इसका आंसर डी गैंडा के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, कैडमियम प्रदूषण किससे संबंध है? ब्लैक फुट रोग, डिसलेक्सिया, इटाई इटाई, मिनीमाता। तो इसका आंसर होगा सी इटाई इटाई रोग से संबंधित है इस। नेक्स्ट है और लास्ट है ये कि बावनवा ऑस्कर पुरस्कार 2020 के सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म कौन सी थी? Judy, Joker, Parasite, Once Upon a Time in Hollywood. तो इसका आंसर होगा सी पैरासाइट। तो फ्रेंड ये बानवेवा है, नाइन्टी टू, मैंने बावनवा बोल दिया। तो नाइन्टी टू जो ऑस्कर पुरस्कार 2020 की सर्वश्रेष्ठ फ़िल्म पैरासाइट है। तो फ्रेंड ये दस क्वेश्चन कंप्लीट हो गए। तो ये बत, आपको कितने सही हुए कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो कैसी लगी ये लाइक कर दीजिएगा, अच्छी लगी होगी तो। और यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसे ही रोज़ टेस्ट सीरीज मैंने शुरू किया है, रोज़ सुबह ऐसी मैं वीडियो अपलोड करती हूँ। तो आप टेस्ट दीजिए, अपनी तैयारी और भी बेहतर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। और यदि किसी और स्टडी से संबंधित किसी और तरह की वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे पड़ा हुआ है, आप आके देख सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।